आज है 12 जून और फाइनली ऐतिहासिक डेट आ गई और आज की डेट बड़ी इंपॉर्टेंट डेट है फॉर crypto market. अगर आप डेली के ट्रेडर हैं, ट्रेड करके आप डेली crypto market से कुछ ना कुछ अर्न करते हैं तो आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट डेट है। और कहीं ना कहीं आज के दिन जो है मार्केट डेफिनेटली हिलेगी। और क्यों हिलेगी? क्योंकि आज एक इवेंट नहीं, दो इवेंट दोनों का एक साथ है और इसलिए हम कह रहे हैं ऐतिहासिक। मतलब ऐसी डेट जब दोनों एक साथ आए और वो बहुत कम देखने को मिलता है। मैं किसकी बात कर रहा हूँ? Cpi और Fomc डेटा की। मतलब Cpi डेटा और Fomc का डिसीजन आज के ही दिन आने वाला है, है ना। आज ही ये दोनों इवेंट्स होने वाले हैं मार्केट के अंदर। bitcoin आपको पता है पिछले कुछ दिनों से यही ड्रामे कर रहा है, 67 तक जाता है, फिर 70 पे आता है, फिर 70 से 67 पे जाता है, फिर 70 पे आता है। और कल आपने देखा ड्रामा हुआ, ठीक है। तो bitcoin अभी डामाडोल हो रहा है और कल भी गेम किया bitcoin ने, उससे पहले भी किया था बहत्तर हजार को हिट करके, ठीक है। तो लॉन्ग्स के अच्छे खासे लिक्विडेशंस किए हैं bitcoin ने। और आज क्या हो सकता है crypto market में, सबसे पहले तो हम आपको अलर्ट कर दें क्योंकि आज पंप डंप देखने को मिल सकता है, अलर्ट रहिएगा, ठीक है। और डिपेंड करेगा, इवनिंग में आएंगे Cpi नंबर शाम को 6 बजे, ठीक शाम 6 बजे क्या आएगा, Cpi डेटा आएगा मई मंथ का। कितना Cpi नंबर आएगा? पिछले महीने कुछ रिलीफ मिला था Cpi से, लेकिन उससे पहले के महीने थे जो थे वो बढ़ बढ़ के आया Cpi डेटा। मतलब 2024 की शुरुआत Cpi के थोड़ा थोड़ा बढ़ने से ही हुई है, थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, ज़्यादा नहीं बढ़ा है। 6 बजे आएगा Cpi डेटा और Cpi डेटा पे ही डिपेंड करेगा Fomc का डिसीजन, यानी फेड का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन। और मार्केट में ये भी खबरें चल रही हैं इस बार Cpi डेटा इस बार भी रिलीफ दे सकता है, क्योंकि अभी तो टाइम है और रिलीफ मतलब ना तो ज़्यादा बढ़ के आएगा और बढ़ने के चांसेस भी नहीं है। और अगर ज़्यादा बढ़ के नहीं आएगा तो क्या होगा, फेड के जो इंटरेस्ट रेट के चांसेस है ना वो सेम ही रह सकते हैं। मतलब पिछले कुछ महीनों से क्या हो रहा है, इंटरेस्ट रेट हाइक हो ही नहीं रहे हैं, तो अभी वही वाली सिचुएशन देखने को मिल सकती है। मतलब आज की जो दो इवेंट है वो crypto market और bitcoin के लिए थोड़े से फेवरेबल हो सकते हैं, ठीक है। और हो सकता है आज रात तक, क्योंकि आज आप यूं लगा लीजिए इवनिंग में 6 बजे से लेके रात के 12 बजे तक, क्योंकि रात के 11 बजे I think साढ़े ग्यारह बजे Fomc का डिसीजन आएगा, ठीक है। और उसके बाद 30 मिनट के बाद डिसीजन के बाद क्या होता है, जेरोम पॉवेल जो फेड के चेयरमैन है उनकी स्पीच होती है। तो 6 घंटे बड़े क्रूशियल रहेंगे और अगर सब चीज़ें फेवरेबल रहती हैं फॉर crypto market तो bitcoin वापस आ सकता है इकहत्तर बहत्तर के लेवल पे, क्योंकि ऑलरेडी गेम किए हैं, लिक्विडेशंस किए हैं, तो लॉन्ग वालों के किए हैं।
तो आज भी लॉन्ग के लिक्विडेशन हो जाए या चांसेस कम है, ठीक है। थोड़ा सा bitcoin हो सकता है जब नंबर्स आए, Cpi data आए तो थोड़ा सा खुद को कंट्रोल करके रखे, लेकिन जो नंबर आएगा उस हिसाब से रिजल्ट दिखेगा। जो नंबर आएंगे Telegram Channel पे मिलेंगे, तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना और अलर्ट रहिए आज के दिन। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।